Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं।
आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले बिना पढ़े chemistry Mein pass hone ki trick. जो छात्र अभी तक अपनी केमिस्ट्री में कुछ भी नहीं पढ़े उनकी तैयारी बिल्कुल जीरो परसेंट है और वो अपनी बोर्ड एग्जाम में chemistry Mein pass होना चाहते हैं, तो ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यहाँ पे हम आपको कुछ ऐसे ट्रिक और टिप्स बताएंगे जिससे कि आप लोग केमिस्ट्री में कुछ भी अभी तक नहीं पढ़े, आपकी तैयारी बिल्कुल भी नहीं हुई है, फिर भी आप लोग पास ही नहीं बल्कि एक अच्छे नंबर लाएंगे और आपको टीचर आपकी कॉपी को देखकर पूरा नंबर देंगे। 101% गारंटी है। अगर आप लोग इस ट्रिक का फॉलो अपने बोर्ड एग्जाम में करेंगे तो आप लोग 101% गारंटी है कि पक्का पास हो जाएंगे। तो आप सभी को सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना है, क्योंकि ये जो केमिस्ट्री की पेपर है, ठीक है, इसमें जितने भी आपके टॉपिक आते हैं आपके बोर्ड एग्जाम में, ठीक है, उन सभी टॉपिक के बारे में अगर आपको कुछ भी नहीं पता है तो उसके आंसर को कैसे लिखना है, ठीक है। जैसे कोई रिएक्शन हो गया तो अगर आपको रिएक्शन करने नहीं आता है, उस रिएक्शन के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता है, तो आपको उसके रिएक्शन के आंसर को कैसे लिखना है, ठीक है, इन सभी के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। ओके, और जैसे आपका कोई बनाने की विधि आ गया, ठीक है, कोई प्रयोगशाला विधि आ गया, उसके बारे में आपको नहीं पता है तो उसका आप लोग किस तरीके से उसके आंसर को लिखेंगे, कि कोई भी डायग्राम आप कैसे उसको बनाएंगे, ठीक है। और जैसे आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन यानी कि कोई भी क्वेश्चन आ गया, ठीक है, प्रश्न आ गया, उसका उत्तर आपको नहीं पता है तो उसके आंसर को आपको कैसे लिखना है ट्रिक से, जिससे कि टीचर देखते ही आपको पूरे के पूरे नंबर दे दे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप पास होना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे हम आपको ऐसी ट्रिक बताएंगे जिससे कि आप पास ही नहीं बल्कि एक अच्छे नंबर लाएंगे और कुछ स्टूडेंट तो टॉप भी कर जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जैसे आपके केमिस्ट्री में न्यूमेरिकल भी आते हैं, ठीक है, सवाल भी आते हैं, तो उन सवालों को आपको कैसे सॉल्व करना है, आप, आपको भले ही, ठीक है, गुणा जोड़ घटाना या किसी भी प्रकार से सवाल को करना नहीं आता, फिर भी आप कैसे ट्रिक से करेंगे कि अगर कोई न्यूमेरिकल 2 नंबर का है तो आपको 1 नंबर पक्का मिलेगा। वो भी ट्रिक इस वीडियो में हम आपको बताने वाले, यानी बहुत कुछ बताने वाले, जो भी केमिस्ट्री में आपके आते हैं टॉपिक, सभी टॉपिक के बारे में बताने वाले, ठीक है। तो आपको वीडियो को बिना स्किप किए ज़रूर एंड तक देखना है और ये वीडियो आप सभी लोगों के हज़ारों कमेंट के बाद बनी है, ठीक है। तो इसलिए आप सभी का ये कार्य होता है कि आप लोग भी हमारी हेल्प कीजिए, क्योंकि हमने भी आपकी हेल्प किया।
तो आप लोग इस वीडियो को इतना शेयर कीजिएगा कि कम से कम इस पे एक हज़ार लाइक होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए जो हम आपको ट्रिक बताएंगे वो आपके हर एक क्लास के लिए रहेगा, ठीक है, या चाहे आप लोग किसी क्लास के हो, केमिस्ट्री में ये ट्रिक को आप लोग फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो आपका ट्वेल्थ क्लास का रसायन विज्ञान है ये तीन घंटे पंद्रह मिनट का होता है और ये पूर्णांक सत्तर का होता है, ठीक है। पंद्रह मिनट आपको यही प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है, तो आप लोग इस पंद्रह मिनट में अपने प्रश्न पत्र जरूर पढ़ें, ठीक है, जिससे कि आपको क्वेश्चन की टाइप पता हो जाते हैं, कौन से क्वेश्चन आपके छूट रहे हैं ये भी पता चल जाते हैं, ठीक है, और कौन से क्वेश्चन अभी तक आप लोग नहीं किए ये भी पता चल जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे फर्स्ट जो होता है ये तो बहुविकल्पिक क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो बहुविकल्पिक क्वेश्चन में तो आपको राइट लिखना होगा, अगर नहीं पता है तो आप लोग प्रश्न नंबर एक का उत्तर इस तरीके से डाल देंगे, ठीक है, कॉपी में अपने बोर्ड एग्जाम की, और उसमें आप लोग तुक्का मार के लिख लेंगे, ठीक है। बाकी आपका जो प्रश्न नंबर दो है उसको किस तरीके से करना है, तो यहाँ पे देखिए प्रश्न नंबर दो से हम आपको ट्रिक बताना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे न्यूमेरिकल आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं, ठीक है, दूसरे नंबर से स्टार्ट हो जाते हैं केमिस्ट्री में। तो यहाँ पे देखिए जैसे दिया हुआ है कि चांदी घनी संवित संकुलन सीसीपी जालक बनाती है, इसके क्रिस्टल की एक्स किरण जांच से ज्ञात हुआ कि इसके एकल सेल के कोर की लंबाई, ठीक है, इतना दिया हुआ है, ओके। फिर उसके बाद यहाँ पे चांदी के घनत्व की गणना कीजिए, यानी कि चांदी के घनत्व रो की गणना करना, ठीक है, और एजी का मान यहाँ पे एक सौ सात दशमलव नौ दिया हुआ है, ओके, और ये दो नंबर का है। तो आपको ये न्यूमेरिकल आ ही नहीं रहा है, फार्मूले ही नहीं पता है, कुछ भी आपको नहीं पता है, तो इसको आपको ट्रिक से कैसे लिखना है, ठीक है, कि आपको दो नंबर का न्यूमेरिकल है तो एक नंबर जरूर मिलेगा आपको अगर ये ट्रिक आप लोग फॉलो करेंगे तब। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या डाल देना है। प्रश्नोत्तर संख्या ये दो का है तो आपको दो डाल देना है, यहाँ पे उत्तर डालना है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको प्रश्नानुसार लिखना है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे दिया है लिख देना है इस तरीके से। फिर आपको नीचे क्या करना है, ठीक है, कि चिन्ह सहित आपको मान को रखना है, यानी इसमें क्या दिया हुआ है कि लंबाई, तो जो केमिस्ट्री होता है उसमें आप लोग फर्स्ट पेज में जो सॉलिड स्टेट है उसमें आप लोग देखेंगे कि लंबाई को ए से शो करते हैं इस मान से, ठीक है। तो ए क्यू बराबर यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, चार सौ आठ दशमलव छः पी एम पाउंड, ओके। तो यहाँ पे आपको लिख देना है चिन्ह सहित। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए चांदी के घनत्व की गणना कीजिए, यानी रो की गणना करना है या इसे डी से शो करते हैं, तो रो बराबर क्वेश्चन मार्क, और बाकी जो यहाँ पे एजी दिया हुआ है उसको आप लोग यहाँ पे लिख दीजिए, ठीक है, इस तरीके से जैसे यहाँ पे हमने लिखा है। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि चांदी घनी संवित संकुलन जालक बनाती है, तो यहाँ पे आपको इस तरीके से लिख देना है, ठीक है। इतना लिखने के बाद ओके, यहाँ लिखने के बाद आपको यहाँ पे हल लिखना है।
इस तरीके से लिखने के बाद, ठीक है, अगर आपको फार्मूला पता है तो आप लोग लिख दीजिए, अदरवाइज आप लोग इतना ही लिखकर छोड़ दीजिए। ओके, अगर आप लोग इतना अप, अपने बोर्ड एग्जाम में करके छोड़ देंगे न्यूमेरिकल के प्लेस पे, तो अगर कोई क्वेश्चन दो नंबर का है तो उसमें आपको एक नंबर पक्का मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग इस तरीके से जरूर कीजिए। अगर इसी तरह आपको मैथ में पास होने की ट्रिक चाहिए तो चैनल पे वीडियो अपलोड है, वहां से आप लोग जाकर देख सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट आपको इसी तरीके से न्यूमेरिकल और भी दिए हैं तो इसी तरीके से आपको सॉल्व करने हैं। ओके, फिर उसके बाद जैसे नेक्स्ट पॉइंट आ गया जो आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तीसरा दिया हुआ है, ये भी आपके न्यूमेरिकल है तो आपको उसी प्रकार हल करना है इसको। फिर नेक्स्ट है जैसे यहाँ पे निम्नलिखित को समझाइए, यानी आपको यहाँ पे इसके क्वेश्चन है इसका आंसर लिखना है, ठीक है। तो अगर आपको कोलराउश का नियम पहला ये नहीं याद है तो आप इसको कैसे लिखेंगे, ठीक है, जो कि दो नंबर का है। अगर आप लोग नहीं देखेंगे तो दो नंबर आपका चला जाएगा। तो यहाँ पे देखिए बिना याद किए आप कैसे लिखेंगे कोलराउश का नियम। तो यहाँ पे जैसे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको लिखना है प्रश्नोत्तर संख्या, ठीक है। तो ये तीसरा है, इस प्रकार आपको डाल देना है। ओके, फिर उसके बाद जैसे नेक्स्ट यहाँ पे आपको कोलराउश का नियम इस तरीके से हेडिंग डालना है, ठीक है। यहाँ पे आपको नहीं पता है इसका आंसर, फिर भी हम आपको यहाँ पे ट्रिक बताने वाले हैं, थोड़ा आप लोग ध्यान से वीडियो को देखिएगा। तो यहाँ पे आपको कोलराउश का नियम हेडिंग डाल देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये रहा कि आपको इस तरीके से करना है कि कोलराउश का नियम वह नियम है जो, ओके, इस तरीके से आपको लिख देना। कोई भी क्वेश्चन आया आपके बोर्ड एग्जाम में, अगर उसका आंसर आपको नहीं पता है तो आप लोग इसी ट्रिक का फॉलो कीजिएगा, ठीक है। कोलराउश का नियम यह नियम है जो, इस तरीके से आपको लिख देना है, या कोलराउश का नियम यह नियम कहलाता है जो, ठीक है। इस तरीके से लिखने के बाद आपको ये यहाँ पे देखिए हम डैश डैश जो दिए हुए, इसमें क्या करना है कि अपने थोड़ी बहुत विचार याद है तो, या आप लोग इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कीवर्ड याद किए तो यहाँ पे लिख सकते हैं, अदरवाइज आपको कुछ भी नहीं याद है, ठीक है। तो आप लोग क्या कीजिए कि इसी में से कोई भी क्वेश्चन को उठाकर, ठीक है, इतना लिखने के बाद तभी आप लोग लिखिए, बीच में आप लोग लिख दीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद आपको लास्ट में लिखना है, उससे हम कोलराउश का नियम कहते हैं, और कोलराउश को आपको काले पेन से कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग किसी भी क्वेश्चन का आंसर लिखिए। फिर उसके बाद देखिए जैसे नेक्स्ट पॉइंट आ गया, फिर देखिए जैसे आपके बोर्ड एग्जाम में इस तरीके से रिएक्शन दिया होता है, ठीक है, इसको पूर्ण करना है या अपूर्ण है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि C S three N H two दिया हुआ है और यहाँ पे C S three O H दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको ऐसा कौन सा तत्व लेना है जिसमें ओ होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग एच टू ओ भी ले सकते हैं, एच टू ओ आप लोग लेंगे तो उसमें क्या होगा, ओ एच होगा, तो यहाँ पे आपको एच टू ओ लिख देना है इस तरीके से, ठीक है। तो यही सब आपको ट्रिक, आपको यहाँ भी कुछ लिख देना है, अदरवाइज नहीं लिखना है तो आप लोग सिर्फ इसी क्वेश्चन को ही लिख दीजिएगा, उसमें आप लोग कोई भी तत्व आपको जो भी फार्मूला याद है उसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग इस तरीके से करेंगे, आपको दो तीन नंबर का है तो यहाँ पे आपको दो नंबर पक्का मिलेगा, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट जैसे आप कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे टेफ्लॉन, नायलॉन सिक्स और बेकेलाइट इस तरीके से दे दिया।
तो आपको ये पता नहीं है कि हम इसको कैसे बनाएंगे, तो आपको क्या करना है कि टेफ्लॉन जैसे हो गया तो इसका सूत्र लिख देना है, नायलॉन सिक्स हो गया इसका सूत्र लिख देना है, बेकेलाइट हो गया इसके सूत्र, यानी इसके सूत्र आपको तीनों को लिख देना है, जिससे कि टीचर आपको देखे कि आपकी कॉपी भरी हुई है, ठीक है, उसके क्वेश्चन की जगह कुछ ना कुछ आप कुछ भी लिखें लेकिन ज़रूर लिखें, तो टीचर आपको अगर तीन नंबर का है तो आपको एक या दो नंबर ज़रूर देगा, ठीक है, क्योंकि टीचर जब भी सोचता है कि आपको पास करने के लिए तो आपके कॉपी में वो देखता है कि कुछ आपने लिखा है या नहीं लिखा है, यानी आपकी कॉपी पेज भरी होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि टीचर सादे पेज वाले को कभी भी पास नहीं करता, इसलिए अगर आ रहा है तो मत लगाइए, आप लोग जो याद है उसको लिखिए। अगर आपको कुछ नहीं आ रहा है तो आप लोग इस ट्रिक को लगाइए, क्योंकि अगर कुछ नहीं लिखेंगे सादे पेज को जमा कर देंगे तो टीचर आपको कभी भी नंबर नहीं देगा और सीधे फेल कर देगा। इसलिए आपको सादे पेज से छोड़ने से अच्छा है कि ये ट्रिक लगाइए और हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि बोर्ड एग्जाम में आपको टीचर कभी भी फेल नहीं करेगा, बल्कि खुश होकर नंबर देगा, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को इतना शेयर कीजिएगा कि इस पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आए और इसी तरह के हम और भी इंपॉर्टेंट ट्रिक और टिप्स की वीडियो चैनल पे अपलोड किए, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट जैसे आपके बोर्ड एग्जाम में प्रयोगशाला विधि आ गई या किसी भी प्रकार की बनाने की विधि आ गई, तो अगर आपको उसका आंसर क्वेश्चन कुछ भी डायग्राम कुछ भी नहीं पता है, ओके, तो इसका आप लोग आंसर अपने बोर्ड एग्जाम में कैसे लिखेंगे, टीचर खुश होकर आपको पूरा नंबर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे प्रयोगशाला में क्लोरोबेंजीन बनाने की विधि का रासायनिक समीकरण आपको देना है और ये जो दिए हुए हैं, ठीक है, इनसे आपको क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन भी करानी है। तो यहाँ पे देखिए आपको जैसे कोई भी बनाने की विधि आ गई, ठीक है, सिर्फ एसीटोन को छोड़कर, एसीटोन में क्या होता है, रिटार्ट लगा होता है, ठीक है, रिटार्ट फ्लॉक्स होते हैं, इसलिए आपको कोई भी आ गया बनाने की विधि आपके बोर्ड एग्जाम में, तो आप लोग क्या कीजिए, एक यहाँ पे गोल पेदी का फ्लॉक्स लीजिए और नीचे बर्नर लगा दीजिए, कोई भी बनाने की विधि हो, ठीक है, आप लोग यहाँ पे बर्नर लगा दीजिए। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको इसको स्टैंड से कस देना है इस तरीके से, जैसे यहाँ पे हमने कसा है, ठीक है, इस तरीके से आपको स्टैंड से कस देनी है, इसको भी कस देनी है इस तरीके से। तो यहाँ पे आपको, ठीक है, पेंसिल से करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे करने के बाद तो इस तरीके से आपको क्या करना है, ठीक है, यहाँ पे क्या बन रहा है ये क्लोरोबेंजिल, तो यहाँ पे आपको लिख देना है इस तरीके से C six H five C L, ठीक है, क्लोरोबेंजीन। इस तरीके से आपको यहाँ पे क्लोरोबेंजीन को लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कोई भी आपके बोर्ड एग्जाम में बनाने की विधि आए, आप लोग इसी ट्रिक का फॉलो कीजिएगा, ठीक है। ये यहाँ पे आपको एक बीकर टाइप का बना देना है, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पे इस पे बनाने के बाद आपको नेक्स्ट क्या करना है, जैसे इसमें दे दिया है, ठीक है, यानी कि H two S O four की उपस्थिति में सांद्र एच एन ओ थ्री से रिएक्शन, तो आपको इसमें क्या करना है जिससे कि टीचर आपको अच्छे नंबर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको लिखना है रिएक्शन, यहाँ पे आपको रिएक्शन लिखने के बाद क्या करना है, जैसे यहाँ पे कहा है कि एच एन ओ थ्री, तो आपको यहाँ पे एच एन ओ थ्री, ठीक है, पहला डालकर इस तरीके से लिखना है एच एन ओ थ्री, फिर उसके बाद यहाँ पे प्लस कर देना है और जो आपने बनाया है यानी कि जो यहाँ पे प्रयोगशाला विधि दिया हुआ है तो उसी का आपको सूत्र लिखना है, क्योंकि ये जो रिएक्शन है उसी से आपको इसका रिएक्शन कराना है, ठीक है। तो यहाँ पे C six H five C L, ठीक है, ये क्या है, क्लोरोबेंजीन। तो यहाँ पे आपको क्लोरोबेंजीन और फिर उसके बाद यहाँ पे एरो लगाना है जो कि रिएक्शन करने की ट्रिक है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे बोला है कि H two S O four की उपस्थिति, तो यहाँ पे H two S O four की उपस्थिति करनी है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप लोग इतना रिएक्शन सिर्फ करके छोड़ देंगे, आपको यहाँ पे लिखने आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है, सिर्फ आप लोग इतना करके छोड़ देंगे। जैसे यहाँ पे आप लोग लिख भी सकते हैं, जैसे यहाँ पे C six S five N H two करके इस तरीके से निकल सकता है, ठीक है। और यहाँ पे एच सी एल भी निकल सकता है। अगर आपको आ रहा है तो अच्छी बात है, ठीक है, न्यूमेरिकल। अगर नहीं आ रहा है तभी आप लोग इस ट्रिक का फॉलो कीजिए। इस ट्रिक से अगर आप लोग इतना सिर्फ करके छोड़ देंगे तो आपका टीचर जो है एक नंबर करेगा तो उसमें आपको वन डिवाइड टू यानी आधा नंबर जरूर मिलेगा, ठीक है। तो इसी तरह आपको सभी को जितने भी दिए उन सभी को ऐसे कर लेना है, ठीक है। फिर उसके अब देखिए नेक्स्ट जो है वो भी बनाने की विधि दिया है, ठीक है। तो बनाने की विधि में आप लोग वही ट्रिक को फॉलो कीजिएगा जो हमने आपको बताया है, ठीक है, जो कि पाँच नंबर का है तो आपको कुछ ना कुछ यानी दो नंबर जरूर मिल जाएंगे, कुछ ना कुछ आपने किया है, ठीक है। अगर यहाँ पे अथवा करके दिया आपको ये आता है तो कीजिए, अदरवाइज इसको कीजिए। तो इसमें आपको क्या करना है, जैसे आपको ये नहीं आता है, ठीक है, और पाँच नंबर का ये है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे दिया हुआ एथिल अल्कोहल से मेथिल अल्कोहल, तो ये आपको रिएक्शन नहीं आता तो आप लोग सिर्फ इसका सूत्र ही लिख दीजिए। जैसे यहाँ पे एथिल अल्कोहल है, ठीक है, तो एथिल अल्कोहल का सूत्र C two S five O H होता है। इस तरीके से आपको यहाँ पे एरो लगाना है और इसके बाद यहाँ पे मेथिल अल्कोहल प्राप्त करना है, तो यहाँ पे C S three O H, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप लोग करेंगे तो आपके यहाँ पे एच टू ओ भी निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लोग निकालिए, अदरवाइज मत निकालिए, क्योंकि यहाँ पे सी एस थ्री होने के बाद जो भी बचेगा यहाँ पे हमने लिख दिया। तो इस तरीके से आपको करनी है, ठीक है। जैसे यहाँ पे मेथिल अल्कोहल से एसिटिक अम्ल हो गया, तो इसमें भी आपको क्या करना है, C S three O H हो गया और इसके बाद यहाँ पे एरो लगाना है और यहाँ पे C S three C double O H, ठीक है, इस तरीके से। और इसके नाम भी लिख देने जो यहाँ पे दिया हुआ है। इस तरीके से आपको अगर कोई भी नहीं आता है रिएक्शन तो इसी तरीके से करने हैं, ठीक है। नेक्स्ट जैसे कैनिज़ारो क्रिया, तो इसमें भी आपको उसी तरीके से करना है। तो आप लोग इसी ट्रिक का फॉलो कीजिए अगर आपको केमिस्ट्री में कुछ नहीं आता है तब, ठीक है। तो देखिए यही रहे ट्रिक, आप लोग इस ट्रिक का फॉलो करके अपने बोर्ड एग्जाम में पास ही नहीं बल्कि एक अच्छे नंबर ला सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, ठीक है। और इसी तरह के ट्रिक और टिप्स की वीडियो हमारे चैनल पे कई अपलोड है, जैसे आपको इंग्लिश में बिना पढ़े पास होने की ट्रिक, ठीक है, और आपको सभी सब्जेक्ट में पास होने की ट्रिक अगर चाहिए तो चैनल पर वीडियो अपलोड है, वहाँ से आप लोग जाकर देख सकते हैं।
तो आज के इस वीडियो में इतना है और कमेंट करना आप लोग बिल्कुल ना भूलिएगा। ओके।
आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे द्वारा भेजी गई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। कमेंट करना ना भूलें। Thank you, all the very best, bye bye.